इस वीडियो का टॉपिक है कि how to watch party with your friends online using google meet अब google meet में हम downloaded movies और netflix दोनों वाले में आपको तरीके बताऊंगा दोनों content कैसे stream करना है मेरे पुरानी वीडियो में मैंने topics cover किये हैं जैसे netflix के लिए मैंने 27 नाम का extension recommend किया था और downloaded movies के लिए discord नाम का platform है जिसके तुरू मैंने stream करने को option बताया आपको अब discord वाले वीडियो में लोगों को common issue आने लग गया जो था कि audio आपका stream नहीं हो रहा था अब यह issue आता है क्योंकि बहुत सारे computers की अलग-अलग settings होती है अलग-अलग OS होते है तो उसके अंदर audio settings अलग-अलग करनी पड़ती है जो भी मैंने FAQ comments में mention किया बट स्टिल काफी लोगों को issue आ रहा था तो मैंने सूचा यह एक video बना देता हो जहाँ पर finally Google meet because अभी improve हो चुका है तो उसको use करके भी अच्छी quality की streaming हो सकती है and the benefit is you don't have to go to 10 other platforms सीरा downloaded movies भी देख सकते हो और stream भी कर सकते हो Netflix वाला content तो यह वाला जो तरीका मैं बताऊंगा ध्यान से follow करना क्योंकि audio सामने वाले को सुनाई दे उसके लिए specific setting करनी पड़ती है जो मैं आपको बताऊंगा सब्सक्रिप्शन भी आ रहे हैं वहां से सब्सक्राइब बटन दबा देना एक कीप कमिंग आप विद हैक्स अपार्ट फ्राम डैट आए ऑल्सो कीप कमिंग आप विद मुवी रिव्यूज वीडियो से फॉर्माट होता है मेरा जाके चेक कर लेना अगर फॉर्माट सब्सक्राइब सब्सक्राइब गॉस्नें केंगे एक ट्यूंड यूचली गूगल मीटिंग जैसे स्सńsk टार्ट करते हैं वैसे करो तो new meeting पे सब्सक्राइब करने के बाद एक link generate हो जाती है इस link को copy कर लेना copy करने के बाद जिसके साथ भी आप यह link share करोगे वो लोग आपके साथ room में join कर सकते मैंने already room create करके रखा है तो मैंने ही करूँगा create यह रही मेरी room यहां पे मैं भी भी डाल हुआ हुँ मैं अपने दूसरे laptop से बी touch कर रहा हूं कि अगया है तो यहां पर अभी सामने वाले का स्क्रीन भी आ चुका है सामने अला भी जॉइन कर चुका है ऐसा जूम कर लेते हैं नाओ एंग गोई अजो यू कि की downloaded movies कैसी देखनी है सबसे पहले मैं अपनी downloaded movies के folder में जाता हूं सीधा drag&drop करना है movie आपको Google Chrome में हम basically करेंगे क्या यह movie को Google Chrome में play कर रहे हम कोई और दूसरा प्लेवर नहीं यूज करेंगे Google Chrome को आज प्लेवर यूज करेंगे तो इससे क्या होता है कि एक और जाता है गूगल मीट के अंदर जहां पर आप audio के साथ ये शेर कर सकते हो मैं बताता हूँ सो अभी तक स्ट्रीमिंग स्टार्ट पे मुझे कुछ भी नहीं दिख रहा है जब मैं प्रेजेंट नाव बटन में दबाऊंगा तो तीन आप्शन आजाते यौर एंटायर स्क्रीन विंडो टाब और यौर एंटायर स्क्रीन करोगे तो प्रॉब्लम यहां यहां पर कोई भी मुवी जहां पर है ना जो है गैंग्स वासेपुरी इन इसकेस उसको सिलेक करके एलिट शेयर बटन अब जब मैं शेयर दबाऊंगा तो यहां पर जो आडियो प्ले हो रहा है इस मुवी के अंदर वो भी जाएगा मेरी आवाज भी वहां पर जा रही है विल क्विकली प्ल कुछ को अधाट एक सो यह तो था डाउनलूदेट मूवी तो डाउनलोडड़न मूवी का अगया एक स्टेप फिर से मुवी सेलेक्ट करो ड्रागन ड्रॉप करो ड्रागन रॉप करोंगे तो मूवी गूगल क्रोम में प्ले हो जाएगी फिर प्रेजेंट दाव बटन और आप सेलेक्ट करने के बाद शेयर ऑडियो के साथ ग्यांग जवासेपूर सेलेक्ट करके जैसे शेयर बटन दबाऊगे वहां पर यह मुवी स्ट्रीम होना शुरू हो गई सेम इग्जाक सेम मेथड है नेट्फिक्स के लिए अब नेट्फिक्स जैसी ओटी टी प्लाटफॉर्म करने तो क्या करोंगा नेट्फिक्स.com पर जाओंगा जाओंगा मुवी प्ले कर दूंगा अभी तक शेयर हमने किया नहीं है अभी मुझे ये स्क्रीन शेयर करनी है मैं सेम आइविल गो टू प्रेजेंट नाउ सिलेक्ट और टाइब और टाइब करने के बाद इस बार नेट्फिक सेलेक्ट करूंगा शेयर आडियो देखोंगा टिक है कि नहीं अल्रेडी बाइडिफॉल्ट होता ही है ये जो कॉमेंट है इसने मेरा दिल छू लिया क्योंकि ये प्रॉब्लम सॉल करने के लिए ही तो मैंने कॉंटेंट बनाना शुरू किया था इस सीरीज में ये सीरीज के वीडियो देखके काफी लोग अभी एक ऑनलाइन कॉंटेंट एंजॉय करते हैं अपने फ्रेंड फैमिल अगर नहीं देखा है तो जाके चैनल पर देख लेना अच्छा लगा तो सब्सक्राइब बटन दबा देना और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों बाई